नमस्कार साथियों, मैं अरुणवीर सिंह आप सभी का आपके अपने परिवार ITI Adda247 के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, शाम के सात बज चुके हैं। जैसा कि पता है आपको कि आ, हम लोग आ, शाम को हमेशा कॉन्सेप्ट सीरीज पढ़ते हैं और थ्योरी के आ, जो कहते हैं ना एक तरह से कि फाउंडेशन यानी कि आपका बेस, तो भाई अगर आप तैयारी कर रहे हैं इलेक्ट्रीशियन से हैं तो भाई आपके लिए बहुत ज़रूरी है। हालांकि रेगुलर बच्चे डेली जुड़ते ही जुड़ते हैं, लेकिन अगर आप नए बच्चे हैं तो आप लोग भी सेशन से जुड़िए, क्योंकि यहीं से बेस आपका मजबूत होता है। और एक चीज़ और बतानी थी भाई कि आज C P R I take A electrician का पेपर हुआ था और हमारे पिछले दो ढाई महीने से जब से इस चैनल के माध्यम से क्लासेस चल रही हैं तो यहाँ से कई बच्चे जुड़े हुए थे। तो उनका ये मानना है कि सर जी आपकी क्लास से बहुत बेनिफिट मुझे मिला है। तो भैया मैं आपसे कह रहा हूँ कि भैया अगर आपको नौकरी लेनी है तो इधर उधर भटकने की अपेक्षा आप हमसे जुड़िए और हमारे इस माध्यम से जुड़िए। बाकी अब आपकी मर्जी <laughs> कहाँ जाते हैं, किसी के ऊपर कोई दबाव नहीं है। फिर भी आ, मैं देख सकता हूँ कि आ, अजय चौहान, शाही आ, शाही सरोज, कुलदीप रावत, कुलदीप, दीपक, Chandresh, Chandresh, one talk one talk, good evening भाई, और रुतेश और विष्णु कुमार जी इस समय सेशन से जुड़ चुके हैं। और जैसा कि आपको पता है कि जो हमारी आज की क्लासेस चल रही है वो हमारा है कैपेसिटर। तो आपके स्क्रीन के पीछे भी दिख भी रहा होगा कि हमने पूरे कैपेसिटर को ही रख लिया है कि क्या क्या कैपेसिटर से क्वेश्चन बनेगा, और हम उसी पॉइंट की बात करेंगे जो हमारे एग्जाम में आता है, वन लाइनर जिसे बोलते हैं बेटा। तो एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा आप लोग भी। आ, आप सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। अच्छा भैया और कोई बात? <laughs> ठीक है भैया धन्यवाद। आप भी बड़े अच्छे हो कि आप पढ़ने आते हो, और सबसे बड़ी बात तो ये है ना। और मेरा ये है कि ज़्यादा ताम झाम की ज़रूरत नहीं है, सिलेक्शन होना चाहिए। जैसे और जगह होता है ना कि और कोचिंग में आप जाओगे तो ताम झाम प्रैक्टिस सेट करो, ये करो, वो करो, वो जानबूझकर आपको पेपर करवाते रहेंगे ताकि आपको मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि ऐसा वो क्वेश्चन पेपर डालेंगे कि आप होपलेस होपलेस हो जाओगे। और होपलेस होकर क्या करोगे भैया, उनका कोर्स परचेज कर लोगे कि यार हमारी तैयारी ही नहीं है। तो भैया इधर उधर जाने से अच्छा है कि आप अपनी तैयारी, आ, हम तो हमारा मानना है भाई कि अगर आपने पहले तो सबसे पहले मेरा मानना होता है भाई ये कॉन्सेप्ट जो आज की क्लास चल रही है शाम को, इसको पढ़ो, ये सबसे ज़रूरी होता है। इसके बाद अगर इसमें आपकी पैठ बन गई भाई साहब, तो फिर मेरे भाई आप क्या करेंगे कि मैं इस सेशन को शेयर भी कर रहा हूँ थोड़ा सा और भी बच्चों के पास, हाँ बात भी कर रहा हूँ, दोनों काम कर रहा हूँ, तो ये ज़रूरी है। उसके बाद आप प्रैक्टिस सेट लगाओ। प्रैक्टिस सेट करना जो सुबह मेरी क्लासेस होती हैं आप उसको पढ़ो, और आशा आपको दिलाते हैं कि आपको इधर उधर भटकने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर भी होता है ना कि भाई अगर कहीं से भी ज्ञान मिले तो ज्ञान तो लेना चाहिए, सीखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि नहीं आप यहीं पढ़ो, आप स्वतंत्र हैं, आपकी जहाँ इच्छा हो तहाँ पढ़िए, है ना भैया। तो एक बार मैं सेशन को शेयर कर देता हूँ। क्लास मेरी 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 क्लास हाँ तो भैया तो एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा।
91 में।
है ना। माय फेवरेट ओनली। अरे भैया ठीक भैया, धन्यवाद। ठीक है, मैंने शेयर कर दिया भाई, क्या करे भाई, अकेले करना पड़ता है। आप भी अपनी जिम्मेदारी से करते हो, ऐसा नहीं है। बाकी देखते हैं, जिसको आना होगा वो तो आएगा, जिसको नहीं आना होगा तो कहेगा भैया चलते हैं, राम राम गुरु जी, है ना। एक बार मैं टेलीग्राम पे डालता हूँ, उसके बाद हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। ठीक है भैया, आइए। तो आपके स्क्रीन पे देख रहे हैं Capacitor लगा हुआ है और हम आज पढ़ेंगे Capacitor। तो भैया Capacitor का और कोई नाम कोई जानता है? क्या क्या नाम होते हैं Capacitor के? Capacitor के और भी नाम है, कौन कौन बताएगा? Capacitor के और कई नाम है, कौन कौन बताएगा? कमेंट करके बताइए फटाफट। गुड इवनिंग भाई, एक नज़र देखिए हमको दीपक कुमार जी भैया, जी जी आदेश करिए। दीपक जी आ गए आप? देखो भैया हमारे आकाश जी भी आ गए हैं, है ना। दुकान पे बंदा बैठा भी है लेकिन फिर भी आ गया कि सर जी की क्लास चल रही है ना भैया। चलो भैया धन्यवाद आप सभी का। तो भैया एक बार मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूं, दो मिनट कुछ सेकंड का और टाइम दे दो भैया, है ना, क्योंकि क्या करें भैया एक बार बताना पड़ता है कि भाई क्लास लग गई है, है ना। अब जिसको पढ़ना होगा वो आएगा, जिसको नहीं पढ़ना होगा तो वो कहते हैं ना कहावत, कोई बच्चा कहता है ना सर जिसको पढ़ना होगा वो आएगा, जिसको नहीं पढ़ना होगा नहीं आएगा, तो उसकी बात सही है, जिसको पढ़ना होगा वो आएगा, जिसको नहीं आएगा तो नहीं आएगा, है ना। लेकिन क्या है कि भैया एक बार शेयर कर दिया जाता है कि भाई आ जाइए, देखते हैं, उसके बाद जो होगा सो होगा, देखा जाएगा, है ना। अपनी तो ऐसी तैसी कट जाएगी, आपका क्या होगा जनाब अली। आ जाइए भैया। तो भैया आप लोग हेडिंग डालिएगा, और मैं आशा दिलाता हूँ कि आपने Capacitor बहुत जगह से पढ़ा होगा, लेकिन आशा दिलाता हूँ आपको कि बहुत कुछ नया मिलेगा। और आपको मैं बता दूँ कि आज आप लोगों को एक नया नाम मिलेगा Capacitor का, जिसे आप लोग हो सकता है मे भी कोई जाने, सर Wiring में Capacitor भी होता है। नहीं बबलू लोहार जी, Wiring में नहीं, Wiring का चैप्टर हमने ख़त्म कर दिया है, उसमें Wiring का कुछ पॉइंट बचा हुआ है, है ना। तो क्या करें यार, इतना चीज़ें हों, बच्चे कमाने लग, लग रहे थे, तो हमने कहा था ये नया चैप्टर शुरू करते हैं, लेकिन अब आगे से ऐसा नहीं करेंगे। कोशिश हमारी यही रहेगी कि हर चैप्टर को थोड़ा सा फिनिश कर दें, थोड़ा सा ही ख़त्म कर दें, है ना। फिलहाल आइए आप लोग हेडिंग डालिएगा, सर Wiring का Capacitor भी होता है क्या? <laughs> अरे कोई बात नहीं यार, हंसते नहीं है। चलो भैया आ जाइए, हेडिंग डालिएगा Capacitor। क्या डालेंगे भैया आप? हेडिंग डालेंगे Capacitor को, हेडिंग डालेंगे आप, करेंगे भैया कि कैपे Capacitor होता क्या है ना भैया, Capacitor, हेडिंग डालिएगा Capacitor, हेडिंग डालिएगा मेरे भाई Capacitor, Capacitor. और एक नाम और होता भैया इसका, जिसे हिंदी में बोलते हैं संधारित्र। हिंदी में क्या बोलते हैं भैया इसको? संधारित्र, संधारित्र, ठीक है। और एक नाम होता है जिसे क्या बोलते हैं? कंडेंसनर, कंडेंसनर, ठीक है, कंडीशनर जिसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कहते हैं ना कंडीशनर लेते हैं। अब गांव में कहते हैं ना कि भैया एक कंडीशनर ले ले यहाँ, तो Capacitor संधारित्र, Capacitor हो गया ठीक है, Capacitor, संधारित्र, कंडेंसर, और भैया एक नाम होता है जिसे बोलते हैं धारित्र। धारित्र क्या बोलते हैं, एक नाम और है धारित्र। और एक अंतिम नाम और बताइए, किसको पता है, और कोई बता सकता है क्या? सर एक सवाल है, ओवरलोड लाइन में एक के ऊपर एक तार जोड़ने को क्या कहते हैं? इसको विष्णु कुमार जी, एक के ऊपर मतलब क्या, समानांतर में या सीरीज में, कैसे कैसे जोड़ोगे भाई? आपके कहने का मतलब है कि एक के ऊपर जोड़ना, यानी अगर एक पहले से कंडक्टर है उसके ऊपर चढ़ाना, ये आपके कहने का मतलब है। तो भैया एक होता है वेव में करते हैं एक, अगर आप उसकी बात कर रहे हैं तय चढ़ाने की तो ये होगा। बाकी अगर आप क्या पूछ रहे हैं, कनेक्शन पूछ रहे हैं, कौन सा कनेक्शन, वो वाला क्या जो मैरिड जोड़ होता है, वेस्टर्न जोड़ होता है, और आपका आ, क्या नाम है कि जो ब्रिटानिया जोड़ होता है, टी मैरिड जोड़ होता है, उसकी बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं बताइए, किसकी बात कर रहे हैं आप, जरा बताइएगा किसकी बात कर रहे हैं आप। आप बताइए ओवरहेड लाइन में एक के ऊपर एक तार जोड़ने को क्या कहते हैं? तो भैया Capacitor, संधारित, कंडेंसर, धारित, एक और नाम है, मुझे पता है कि आपको किसी को भी पता नहीं है, इसीलिए आप लोगों ने मैसेज नहीं किया, आवेशक। नोट कर लीजिए भाई, आवेशक, इतना नाम होता है भाई, आवेशक, ठीक है, आवेशक बोलते, क्या बोलते बेटा, आवेशक, ठीक है। यहां तक नोट कर लिया आपने, आपने नोट कर लिया, ठीक है। Capacitor, संधारित्र, कंडेंसर, धारित और आवेशक। बाकी आपने कंडेंसर तो देख लिया है, ठीक है, आपने कंडेंसर को देख लिया है। और जैसा कि आपको प्रॉपरली सबको पता भी होगा कि दो प्लेट होती है, उस प्लेट के बीच में एक कुचालक पदार्थ भरा रहता है जिसे डाइलेक्ट्रिक सामर्थ्य करते हैं, उससे उसको विभक्त किया जाता है। और उसी डाइलेक्ट्रिक सामर्थ्य जो होता है उसमें हमारा क्या होता है, आप कह सकते हो कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक जो जो विद्युत होता है, आवश्यक होता है, उसी में क्या होता है, स्टोर होता है। तो ये परिभाषा आपने ऑलरेडी पहले से पढ़ लिया होगा, कोई बच्चा ऐसा नहीं होगा जिसको ये चीज़ पता नहीं होगा भाई Capacitor है, Capacitor में दो चालक होता है जिसमें बीच में हमारा क्या होता है, इंसुलेटर या कुचालक का पदार्थ बना। तो सेम वही परिभाषा होगी, परिभाषा में कोई अंतर नहीं आएगा, बस आपको थोड़ा सा अंतर और आगे आएगा, जो चीज़ें आपको मिलेगी नहीं नहीं उसको नोट करते रहिएगा। जैसे मैं इसका परिभाषा लिखा दूँ, जैसे कि भाई परिभाषा क्या होगा, तो दो समानांतर चालक, क्या लिखेंगे भैया, दो समानांतर चालक, दो समानांतर चालक, दो समानांतर चालक। अब दो समानांतर चालक हमेशा याद रखिएगा, जब भी आप Capacitor को लेंगे तो पैरेलल ही लेंगे, है ना। क्या बोलते हैं भैया उसको, जब भी हम लेंगे तो हम क्या लेंगे बेटा, कि जो चालक, यानी कि जब भी हम Capacitor की बात करेंगे तो जो हम आवश्यक, यानी कि जो आवश्यक जिसको बोल रहा हूँ, ठीक है, ठीक है, आवश्यक, तो ये हमेशा क्या होगा भाई, पैरेलल ही होगा, कभी भी सीरीज में नहीं होगा। तो इस चीज़ को भी जानते रहिएगा कि हमारा कभी भी सीरीज में नहीं होता, जब भी होगा तो पैरेलल में होगा। आपने देखा भी होगा। तो दो समानांतर चालक, यानी कि दो हमारा समानांतर चालक है, आ, दो समानांतर चालक जो आपका होगा, तो अब वो होगा क्या भाई, वह होगा आपका दो समानांतर चालक, या फिर आप कह सकते हो प्लेटो, है ना, प्लेटो, दो समानांतर चालक प्लेटो के बीच कुचालक, ये भी आ सकता है शब्द कुचालक, या फिर हम क्या बोलते हैं उसको, परावैद्युत सामर्थ्य यानी डाइलेक्ट्रिक सामर्थ्य। कौन सा जोड़ कहते हैं? एक सवाल है, ओवरहेड लाइन में एक के ऊपर एक तार जोड़ने को क्या कहेंगे? देखो भैया मैंने बताया आपको कि देखिए एक अगर एक तह की तह, अगर उसमें मैं जो लग रहा है, देखिए ब्रिटानिया जोड़ तो होगा नहीं, अब ब्रिटानिया टी जोड़ भी नहीं होगा, तो कोई सर्विस हम वहाँ से कनेक्शन लेते हैं। इन्होंने कहा कि भाई एक के ऊपर एक जोड़ने का, एक के ऊपर एक, अरे उसका क्या नाम है जी, कंफर्ट या करके ऐसे करके है, जिसमें देखने में बहुत सुंदर लगता है, है ना। आ, अरे वो देखने में बहुत सुंदर लगता है भाई। अभी मैं कुछ दिन पहले उस सवाल को बता भी रहा था आपको, स्कॉर्प क्या नाम ऐसे जोड़ करके है, जिसमें आंतरिक सामर्थ्य शून्य होता है, देखने में बहुत सुंदर होता है, ठीक है। बाकी और क्लू दीजिए विष्णु कुमार जी, पेपर में आया था क्या आज सीपीआरआई के, आज सीपीआरआई टेक के पेपर में आया था क्या विष्णु? ये सवाल आपके सीपीआरआई टेक में आया था क्या भाई आज? हम्म जी जी सिद्धू जी गुड इवनिंग भाई। तो मैं क्या बता था, दो समानांतर चालक प्लेटों के बीच जो हमारा कुचालक होता है, दो समानांतर चाल आ, के बीच जो कुचालक होता है, या फिर आप बोल सकते हो बेटा पैरावैद्युत से डिजाइन की गई युक्ति, कुचालक बोलो, या फिर यहाँ पर क्या शब्द हो जाएगा पैरावैद्युत, पैरा पैराविद्युत, पैराविद्युत है ना, जिसे बोलते हैं क्या हिंदी में, डाइलेक्ट्रिक, क्या बोलते हैं भैया, इंग्लिश में बोलते हैं डाइलेक्ट्रिक। तो दो समांतर चालक प्लेटों के बीच कुचालक या परावैद्युत, कोष्टक में लिख लीजिए dielectric, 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 electric, और भी कई नाम इसके हैं। तो इसके बीच में क्या बोलते हैं भैया, दो समानांतर चालक प्लेटों के बीच कुचालक या पैरावैद्युत या फिर डाइलेक्ट्रिक जो हमारा होता है वो क्या होता है, डाइलेक्ट्रिक से डिजाइन की गई युक्ति से डिजाइन की गई की गई युक्ति, डिजाइन की गई युक्ति, डाइलेक्ट्रिक से डिजाइन की गई युक्ति, डिजाइन की गई युक्ति संधारित कहलाती है, संधारित्र कहलाती कहलाती है, संधारित्र कहलाती है। ठीक भैया, सीधा परिभाषा, दो समानांतर चालक प्लेटों के बीच कुचालक या परावैद्युत या डाइलेक्ट्रिक से डिजाइन की गई युक्ति संधारित्र कहलाती है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। और ये करता क्या है, जो आवेश ग्रहण करने की क्षमता रखता है, ये भी पॉइंट लिख सकते हैं। तो दो समानांतर चालक प्लेटों के बीच कुचालक या परावैद्युत डाइलेक्ट्रिक डिजाइन की गई युक्ति संधारित्र कहलाती है, जो आवेश ग्रहण करने की क्षमता रखता है, जो जो आवेश मतलब चार्ज, आवेश ग्रहण करने की, जो आवेश ग्रहण करने की क्षमता रखता है, क्षमता रखता है, क्षमता रखता है। ठीक भैया, जी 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 जी, नहीं सर डीएसएसबी में आया था। अच्छा डीएसएसएसबी में आया था। अच्छा, कोई मुझे पेपर में भी, मैं क्लास लेने से पहले अभी आ रहा था स्टूडियो में, तो कोई बंदा भेजा था दो तीन करके चार स्क्रीनशॉट लगा के, सर देखिए डीएसएसबी का पेपर है। ठीक है, आ, क्या नाम है आपका? विष्णु जी, घबराओ ना भाई, है ना, एक बार मुझे देखने दो यार पेपर, है ना। अब ऐसे कैसे बता पाऊंगा, अभी अभी दिमाग का फोकस इधर है, है ना, नाराज मत होना। हाँ, मैंने कोई ऐसे बता ना, पश्चिमा जिसे पश्चिम वेस्टर्न जोड़ जो बता रहा हूँ, पश्चिमांचल जोड़ क्या बोलते हैं, वेस्टर्न जोड़ या फिर स्कॉर्प जोड़ होगा, यही से दो में से हमने पहले भी बताया था, एक टी तो होगा नहीं, मैंने पहले बता दिया था, टी होगा नहीं, वो होगा नहीं। एक बार उसको देखने दो बेटा विष्णु जी, घबराओ ना, कहिएगा तो मैं इस पेपर को हल भी करवा दूंगा, बस मुझे एक बार देखने देना। पेपर का आज ही आंसर की जारी हुआ क्या भाई, इसका लग रहा है आंसर की आज जारी हुआ क्या, इसका आंसर की आज जारी हुआ है क्या? अगर जारी हुआ होगा तो पेपर कल या मैं मैं करा दूंगा, अभी तो मैं इसको देखूंगा, देखने के बाद ही तो पता बताए पता चलेगा ना कि हाँ चीज़ें क्या सही है क्या गलत है। ठीक है भैया, बाकी अगर आप में से किसी के पास पेपर होगा, किसी भाई के पास पेपर होगा तो मुझे भेज देगा, स्क्रिप्ट जोड़ होगा। ठीक है भैया, जो होगा एक बार देखना पड़ेगा ना उसको कि वो पूछ रहा है क्या, विकल्प के हिसाब से भी तो दिमाग लगाना पड़ता है। भैया मैं कह रहा था आप लोगों के पास अगर पेपर होगा तो एक बार आप अपना भेज दीजिएगा। तो जो आवेश ग्रहण करने की क्या क्षमता रखता है, तो दो समानांतर चालक प्लेटों के बीच पीडीएफ पीडीएफ में भेजना, पीडीएफ में, ताकि मैं आराम से यहाँ पर लगाकर आराम से सवाल को पढ़ा जा सके। ठीक है, कह रहा भैया कि दो समानांतर चालक प्लेटों के बीच कुचालक या परावैद्युत डायलेक्ट्रिक से डिजाइन की गई युक्ति संधारित्र कहलाती है, जो आवेश ग्रहण करने की क्या करता है, क्षमता रखता है। जिसे लिखने का प्रतीक क्या भैया, जिसे लिखने का प्रतीक सी है, सबको पता होगा, ऐसा नहीं है किसी को पता नहीं। जिसका जिसका लिखने का प्रतीक, जिसका लिखने का, जिसका लिखने का प्रतीक, जिसका लिखने का प्रतीक क्या होता है भैया, सी होता है। ये तो सबको पता होगा भाई, ये तो कोई बात बड़ी नहीं हुई, लेकिन फिर भी मैंने लिखवा दिया क्योंकि हम लोग जीरो से लिख रहे हैं। तो दो समांतर चालक प्लेट में हो गया भैया। चलो भैया, तो अगर हम जनरली की बात करें, आपने देखा भी होगा, अगर मैं जनरली बना भी देता हूँ फिगर एक को आपको नॉर्मल दिखा देता हूँ कि भैया हमारा ये प्लेट है, एक प्लस होता है एक माइनस, ठीक भैया, एक प्लस एक माइनस होता है, इनके बीच में हमने कोई कुचालक पदार्थ भर दिया, ठीक है। और हमने मान लीजिए कि सपोज करो कि हमने यहाँ से सप्लाई दिया, ठीक है, मान लीजिए कि यहाँ पर हमारा माइनस था, यहाँ पर हमारा प्लस, और हम चूँकि इधर हमारा जो बैटरी हम लगाएंगे ये प्लस एक माइनस का लगाएंगे, तो इधर से प्लस जाएगा, इधर से क्या जाएगा, माइनस जाएगा। इनके बीच में जो क्या भरा हुआ, डाइलेक्ट्रिक सामर्थ्य भरा हुआ है, ये तो नॉर्मली आपको पता है, सारी चीज़ें इसमें भरा होता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है भैया। बाकी और भी चीज़ें हैं हम आगे बताएंगे और बढ़िया से, ताकि स्कार्फ जोड़ करते हैं। स्कार्फ जोड़ में देखो बबलू कह रहा है स्कार्फ, पहले तो मैं इसी चीज भाई मैंने मैंने कुछ देर पहले क्या बताया, स्कार्फ जोड़ होता है सबसे सुंदर होता है, एक से ऊपर उसका मुझे हल्का हल्का याद आ रहा था भाई, है ना। अभी पेपर देखने तो परेशान ना हो, है ना, परेशान ना हो, अभी अभी तो जो पढ़ रहे हैं भैया इसको पढ़ लो, ये इंपॉर्टेंट डाटा है, ठीक भैया। तो आप तो इसको देखे भी होंगे, बाकी ये भी बताऊंगा कि एसी को क्यों ब्लॉक करता है, डीसी को मतलब आ, या एसी में ओपन परिपथ की तरह क्यों व्यवहार करता है, है ना, अरे ओपन ऐसे करो, डीसी में क्यों ओपन की तरह व्यवहार करता है, सारी चीज़ें बताया जाएगा। लेकिन अभी आप शांत रहिए, अभी हम आपको वही पॉइंट देंगे जो सीधे अभी आपके चीज़ों को जानना है। तो सबसे पहले अब यहाँ तक बात हो गई तो हम आगे बढ़ेंगे। तो अगला पॉइंट हमारा होगा, अच्छा एक चीज़ और है, इसके लिखने से पहले आप इस चीज़ और जानिएगा कि ये जो इसका एक पॉइंट और बनता है, यहाँ से इस चीज़ को जरा सा ध्यान दीजिएगा मेरे भाई, है ना, एक पॉइंट ये बनता है, उसको लिखवा देता हूँ। हाँ, इसका एक मात्रक, तो अगर मैं बात करूं आपसे इसकी मात्रक की बात करता है, तो ये मात्रक क्या होता है, तो मात्रक जो होता है, इसकी अगर मात्रक में बात करूं, है ना, आ, किसकी, कैपेसिटर की, तो मात्रक सबसे बड़ी जो मात्रक होती है हमारी फैरेड होती है। क्या होती है भैया, सबसे बड़ी हमारी मात्रक क्या होती है, फैरेड होती है। क्या होती है, फैरेड होती है। क्या होती है भैया, फैरेड होती है। तो इसकी यूनिट अगर आपसे पूछा जाए कि भाई मात्रा क्या होती है कैपेसिटर की या कंडेंसर की, तो सबको पता होगा कि भाई फैरेड साहब ने इनको बनाया था, तो इसकी मात्रा क्या होती है भैया, फैरेड आपकी होती है, ठीक है। तो आपने एक चीज़ और देखा होगा कि फैरेड के अलावा कहीं कहीं आपको ये भी ए, एक और भी मिल रहा होगा, वो क्या मिल रहा होगा कि कुलाम प्रति वोल्ट भी मिल रहा होगा, कुलाम प्रति वोल्ट, कुलाम प्रति वोल्ट भी आपको देखने को मिला होगा कि एक इसकी भी यूनिट होती है, है ना, कुलाम प्रति वोल्ट जिसे बोलते हैं क्या भैया, कुलाम प्रति वोल्ट बोलते हैं, आपने इसको भी देखा होगा, है ना, कुलाम प्रति वोल्ट। तो भैया जो ये मान होता है ना, एक फैरेड बराबर, यानी जब हम लिखते हैं एक फैरेड बराबर, एक फैरेड बराबर क्या होता है, एक कुलाम, या एक कुलाम को लो या एक कुलाम प्रति वोल्ट कह लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है भैया, एक कुलाम प्रति वोल्ट, ठीक है। तो एक फैरेड बराबर होता है एक कूलाम प्रति वोल्ट। तो दो चीज़ है, इसका यूनिट आप याद करो। बाकी अगर आप चाहें तो पीको फैरेड, माइक्रो फैरेड भी इसकी यूनिट होती है। जितना आप छोटे में चले जाओ, है ना, पीको माइक्रो, माइक्रो भी बोल सकते हो इसको कि भाई इसका यूनिट जो होती है माइक्रो फैरेड में भी होती है, पीको फैरेड में भी होती है, है ना, ये सब तमाम चीज़ें होती हैं, है ना। अच्छा, इसके अलावा मैं बता देता हूँ कि जो हमारा Capacitor होता है वह रेखीय डिवाइस होता है। अभी तो मैं केवल आपको बेसिक बता रहा हूँ, है ना, इसका बेसिक में से क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है, है ना। तो अभी मैं इसकी बात कर रहा हूँ, केवल बेसिक की बात कर रहा हूँ। इसके अलावा ये तो हो गया भाई एक फैरेड बराबर एक कूलाम प्रति वोल्ट हो गया, और एक फैरेड बराबर एक कूलाम प्रति वोल्ट की कहानी हो गया। अच्छा, इसके बाद अगर मैं बात करूँ आपसे कि संधारित्र जो होता है, यानी जो हमारा Capacitor होता है, यहाँ से और क्या क्या पॉइंट बन सकता है सर जी, तो यहाँ से और पॉइंट आपका बन सकता है कि Capacitor या संधारित्र। तो Capacitor या संधारित्र इसको लिखा दूं, या फिर आपको वो लिखा दूं कि जो इसकी परिभाषा होती है क्यू बराबर बी सी, रुक जाइए सोच रहा हूँ उसको भी लिखवा दूं या फिर इसको लिखवाऊं, क्योंकि सब डाटा इंपॉर्टेंट है, एक भी डाटा ऐसा नहीं है कि जो आपका इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना। तो एक काम करते हैं, पहले इस कुछ पॉइंट को लिखवा देता हूँ तब उसको लिखवाऊंगा। तो अभी आप हेडिंग डालिएगा एक छोटा सा, Capacitor या संधारित्र, कुछ और पॉइंट दे रहा हूँ, ठीक है, उसको भी लिखवाऊंगा, ऐसा नहीं कुछ भी छुटेगा नहीं आपका। Capacitor, Capacitor, Capacitor या संधारित्र, Capacitor या संधारित्र। तो Capacitor या संधारित्र से और क्या क्या बन सकता है क्वेश्चन, जरा इस पर भी फोकस करिएगा जरा सा ध्यान से। तो सबसे पहले आप लिखिएगा इसमें कि ये क्या होता है भैया, ये कूलाम का उल्टा हो गया क्या, लग रहा तो रहा कूलाम इधर होंगे, है ना, अब सही हो गया। चलो भैया, तो आइए ये सब Capacitor या संधारित्र जो होगा, इसकी जो हमारा परिभाषा होगी और चीज़ें, यह एक रैखिक डिवाइस होता है। पहला पॉइंट लिखिएगा, यह एक यह एक रैखिक डिवाइस होता है, यह एक रैखिक, आपने सुना होगा जिसे बोलते हैं क्या, लाइनियर, क्या बोलते हैं भैया, लाइनियर, लाइनियर, है ना भैया। तो यह एक रैखिक डिवाइस होता है, डिवाइस होता है। तो आपसे पूछ सकता है कि Capacitor कैसी डिवाइस होती है, तो आप बताइएगा कि ये Capacitor हमारा एक रैखिक डिवाइस, और जब रैखिक डिवाइस है तो पक्का है कि भाई इस पे ओम साहब का नियम लागू होगा, ठीक है। तो अगला पॉइंट लिखिएगा, ओम का नियम, ओम का नियम, ओम का नियम लागू होता है, या लागू होगा, या लागू होगा, या कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ओम का नियम लागू होगा, यानी कि हम आपसे कोई पूछ दे कि Capacitor पे ओम का नियम लागू होगा कि नहीं, तो आप कहेंगे जी हाँ बिल्कुल हो जाएगा, ओम्स लॉ का नियम हो जाएगा। हाँ लाइनियर बोलते हैं, जी जी हाँ चित्ररंजन कुमार जी रुक जाओ, सी बराबर क्यू बटा बी, उसका भी नंबर लगेगा, थोड़ा सा समय और दे दो भैया। हाँ देखो एक मदनवाल ने लिख भी दिया कि आर एल सी लाइनियर <laughs> है ना, प्रतिरोध का, Inductor का और Capacitor लाइनियर, जी बिल्कुल सही बात है। क्या बात है यार, हमारे बच्चे बहुत तेज हैं, है ना, बहुत ही तेज है, कोई भी इनको हरा नहीं सकता भाई को, है ना। चलो भैया आगे चलते हैं, आगे पॉइंट नोट करिएगा।
आ, एक पॉइंट और है कि जो संधारित्र में जो ऊर्जा, ये बढ़िया सवाल है, है ना। हालांकि ये भी इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि कोई कोई भी डाटा ऐसा नहीं है जो आपके पेपर में ना फंसाए, सब डाटा इंपॉर्टेंट है, लेकिन उनमें भी एक होता है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट। जैसे मैं जो अगला डाटा देने जा रहा हूँ, इस पॉइंट पे जरा सा गौर करिएगा मेरे भाई, कि जो आपसे पूछता है ना कि जो हमारा कैपेसिटर होता है, जो संधारित्र होता है, उसमें ऊर्जा कहाँ स्टोर होती है, तो संधारित्र में ऊर्जा सदैव इलेक्ट्रोस्टैटिक के रूप में होती है। देखिएगा इस पॉइंट को कि संधारित्र में ऊर्जा सदैव इलेक्ट्रोस्टैटिक के रूप में होती है। संधारित्र में ऊर्जा, संधारित्र संधारित्र में ऊर्जा यानी एनर्जी सदैव इलेक्ट्रोस्टैटिक इलेक्ट्रोस्टैटिक है ना, इलेक्ट्रोस्टैटिक संधारित्र में ऊर्जा जो सदैव क्या होती है, इलेक्ट्रोस्टैटिक के रूप में होती है। इसको लिख लीजिएगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक के रूप में होती है, इलेक्ट्रोस्टैटिक के रूप में होती है। ये इंपॉर्टेंट सवाल है, है ना भैया। अच्छा, इसके अलावा और क्या बन सकता है कुछ पॉइंट? इसके अलावा और भी पॉइंट आपके हैं श्रीमान जी, क्या इंपॉर्टेंट है पॉइंट बता दीजिए गुरुजी। तो एक पॉइंट और है, क्या पॉइंट है कि इसमें आ, एक आता प्लेट, जिसे बोलते हैं प्लेट ना, आ, क्यों लागू होता है ओम का लॉ? बढ़िया सवाल आपने पूछा भाई, इस पे क्यों ओम का नियम लागू होता है? देखो भैया, ओम्स लॉ का नियम उन्होंने क्या कहा था? ओम साहब ने कहा था किसी चालक की भौतिक अवस्था अपवर्तित रहे, जैसे ताप दाब इत्यादि, ताप दाब इत्यादि, या फिर यांत्रिक सामर्थ्य भी बोल सकते हो, जिसे मैकेनिकल स्ट्रेंथ बोलते हैं। तो किसी चालक की भौतिक अवस्था अपवर्तित रहे, जैसे ताप दाब इत्यादि, चालक में प्रवाहित धारा उसके सिरे के क्या होता है, विभवांतर के समानुपाती होता है। अभी वो चीज़ें आगे आएगी जब हम उसको बोलेंगे ना टर्मिनल वोल्टेज पे, जब जब कैपेसिटर जब पूरी तरह से चार्ज हो जाता है तो उस समय जो वोल्टेज का मान होता है, है ना, जो बोलता है वोल्टेज अभी आएगा ना बी क्यू सी वी, तो बताऊंगा आपको, घबराओ ना, है ना। तो जो टर्मिनल वोल्टेज होता है बी टी जो होता है, जो जिसे बोलते हैं बेटा टर्मिनल वोल्टेज, वह क्या होता है आपका जो जो उस समय हमारा आवेश जो चार्ज हो रहा है, यानी कि हम कह सकते हैं कि हम कह सकते हैं कि जो टर्मिनल वोल्टेज होता है जो और कैपेसिटर जो वोल्टेज में जब उसका मान जब बराबर हो जाता है, क्या जाता है भैया, जब मान बराबर हो जाता है तो उस समय हमारा कैपेसिटर में जो आ, उससे ज़्यादा, यानी कि अब वो उससे अधिक वो चार्ज नहीं होगा, ठीक है। हिंदी में विद्युत क्षेत्र, ठीक भैया। बाकी अगर अभी आपको लग रहा है कि आपने ओम्स लॉ को नहीं पढ़ा, इसीलिए आपको लग रहा है कि भाई क्यों उस पर लागू होगा, क्योंकि उसमें क्या बन रहा है, हमारी जो रैखिक जो बनता है, जो ग्राफ बनता है टर्मिनल वोल्टेज पे, वो क्या बनता है, हम नहीं बताते हैं ना कि हमारा ये हो गया वी और मान लीजिए ये हमारा आई, जब धारा का मान बढ़ता है तो वोल्टेज का मान बढ़ता है, ठीक भैया, तो दोनों चीज़ बढ़ेगा, अभी आगे हम बताएंगे भी। तो इसके बीच में हमारी ये रेखा जाती है, है ना। तो सेम कहानी यहाँ पर Capacitor में भी होता है, क्योंकि अभी इसमें भी आई और वी आएगा, आई और वी आएगा कि क्या क्या सवाल, कब आई का मान ज़्यादा होगा, कब कम होगा, कब इसका मान एकदम समाप्त हो जाता है, है ना, सारी चीज़ें आएगी भाई। थोड़ा सा सब्र रखो, सब कुछ आपको मिलेगा, बस इंतजार करो, है ना भैया। चलो आगे बढ़ते हैं। तो संधारित्र में जो ऊर्जा होती है सदैव electricity के रूप में होती है। अगला पॉइंट नोट करिएगा मेरे भाई। अगला पॉइंट ये रहेगा आपके सामने सवाल कि जो Capacitor आवेश को अपने धातु की प्लेट पर, लिखेगा Capacitor आवेश को, Capacitor, Capacitor, ठीक है, जो Capacitor होता है यानी जो हमारा संधारित्र है, जो हमारा आवश्यक है, जो धारित्र है, वो क्या करता है, आवेश को अपने धातु की प्लेट पर, Capacitor अपने धातु की प्लेट पर, अब धातु का प्लेट का मतलब धातु की प्लेट पर, यानी कि जो उसकी प्लेट लगी हुई है समानांतर में, तो Capacitor अपने धातु, Capacitor आवेश को, यार मैं भूल गया, आवेश को लिखेगा इस पॉइंट को, ये तो पॉइंट नोट करवाना था, फिर से लिखेगा, Capacitor आवेश को क्या करता है, Capacitor आवेश को अपने धातु की प्लेट पर एकत्रित करेगा। Capacitor, ये इंपॉर्टेंट है, आवेश यानी चार्ज, ठीक है, को Capacitor आवेश को अपने धातु की प्लेट पर, धातु की प्लेट पर एकत्रित, ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ सकता है कि Capacitor में जो आवेश होता है वो कहां पर एकत्रित होता है, तो Capacitor में जो आवेश, जो चार्ज होता है वो अपने धातु के प्लेट पर क्या करता है, पर एकत्रित करेगा, एकत्रित करेगा, ठीक है। और, और यहीं से क्वेश्चन और बनता है, और विद्युत ऊर्जा को कहां करेगा, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, आया भी है, ऐसा नहीं नहीं आया। Capacitor जो आवेश को कहां करता है, अपने धातु की प्लेट पर एकत्रित करेगा, और जो विद्युत ऊर्जा है, है ना, यानी जो, अ, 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 इलेक्ट्रिकल एनर्जी है उसको कहां पर स्टोर करता है, तो वह उसको स्टोर करता है भाई आपके डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ पे, है ना। तो लिखिएगा विद्युत ऊर्जा को इलेक्ट्रोस्टैटिक स्ट्रेस पे लिखिएगा, और एकत्रित करेगा, और विद्युत ऊर्जा को लिखेगा, और विद्युत ऊर्जा को, और विद्युत ऊर्जा को इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक, ठीक है, देखो मैं लिखा भी था संधारित्र ऊर्जा, है ना, देखो यहाँ लिख भी दिया था, इसलिए सबसे ऊपर भी लिखा था, फिर लिखवा रहा हूँ ताकि मतलब आपको दिक्कत ना हो। और विद्युत ऊर्जा को इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक स्ट्रेंथ, है ना, इलेक्ट्रोस्टैटिक स्ट्रेंथ, यानी इसको हिंदी में बोलते हैं विद्युत तनाव। क्या बोलते हैं भैया इसको? इसको हिंदी में बोलते हैं स्थिर विद्युत तनाव। तो विद्युत ऊर्जा को इलेक्ट्रोस्टैटिक, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक स्थिर विद्युत तनाव, हाँ ठीक है, इसको हिंदी में बोलते हैं स्थिर विद्युत तनाव, स्थिर विद्युत तनाव, स्थिर विद्युत तनाव, तनाव, है ना। इसको लिख लीजिएगा, जहां भी लिख रहे हैं लिखते रहिए। इलेक्ट्रोस्टैटिक स्ट्रेंथ या स्थिर विद्युत तनाव के रूप में परावैद्युत में संग्रहित करता है, के रूप में, के रूप में परावैद्युत, परावैद्युत, परावैद्युत मतलब जो डाइलेक्ट्रिक सामर्थ्य था हमारा, है ना। तो आ, मैं क्या बता रहा था, विद्युत ऊर्जा को इलेक्ट्रोस्टैटिक या स्थिर विद्युत तनाव के रूप में परावैद्युत में संग्रहित करता है, परावैद्युत में संग्रहित करता है, संग्रहित, संग्रहित करता है, संग्रहित करता है। अभी मैं बेसिक केवल बता रहा हूँ भैया आपको, है ना, केवल बेसिक पॉइंट बता रहा हूँ जहां से क्वेश्चन बार बार पूछता है, ठीक है। अब अब ये सुनो ध्यान से मेरी बात को, अब थोड़ा ध्यान से, प्लेट की एरिया बढ़ेगा तो कैपेसिटेंस के क्या फर्क पड़ेगा? भाई साहब कह रहे हैं कि भाई प्लेट की एरिया बढ़ाओगे, अभी नंबर लगेगा यार, घबराओ ना यार। देखो सी बराबर जो होता है epsilon zero epsilon R A upon D, इसका भी आएगा यार, थोड़ा सा रुक जाओ, है ना। अब देख लो जो बढ़ाना है बढ़ा लो। ये हमारा कैपेसिटर है, ये डायलेक्ट्रिक सामर्थ्य है, रिलेटिव परमिएबिलिटी है, एरिया है, तो एरिया में आपका लंबाई गुणे चौड़ाई आएगा, लंबाई और हमारा क्या आ जाएगा, चौड़ाई आ जाएगा, और ये दूरी है, डिस्टेंस है। अब मिला लो, देख लो ये इसके समानुपाती होता है ऊपर वाला, तो जब आप एरिया बढ़ाओगे तो ये भी बढ़ जाएगा, वो घटाओगे तो ये भी घट जाएगा, तो नंबर लगेगा। थोड़ा सा रुक जाओ क्योंकि इस सब चीज़ को आपको मिलता नहीं होगा आपके पेपर में, है ना। आपके कॉपी में बहुत कम ही लोगों ने नोट किया होगा इन सब चीज़ों को जो बता रहा हूँ आपसे, ठीक है भैया। तो इसको अभी नोट करो, ये भी पेपर में पूछता है, है ना। ये तो ठीक है, वो तो भाई ऐसे पॉपुलर क्वेश्चन में तो खुद हाईलाइट कर देता हूँ, पॉपुलर क्वेश्चन, पॉपुलर क्वेश्चन <laughs> ठीक भैया। हाँ देखो कुलदीप कह रहा सब्र करो, सब्र का फल क्या होता है भैया, मीठा होता है। तो हमने क्या बताया भैया कि कैपेसिटर आवेश को अपने धातु के प्लेट में एकत्रित करेगा और विद्युत ऊर्जा को इलेक्ट्रोस्टैटिक स्थिर तनाव के रूप में पराविद्युत संग्रहित करता है। और कैपेसिटर के इसी धारण करने के गुण को, जो ये काम प्रक्रिया हमारी हुई पूरी, इसी धारण करने के गुण को हम क्या बोलते हैं भैया, क्या बोलते हैं, धारिता बोलते हैं। क्या बोलते हैं, धारिता। तो आपसे पूछा जाए कि धारिता क्या होती है तो आप बता दीजिएगा कि ये जो सब सारी कहानी जो कर रहा है, यानी कि जब ये पूरा ये पूरा अपना डिस्टेंस बना रहा है कि भाई कैपेसिटर आवेश को अपने धातु के प्लेट पर एकत्रित कर रहा है, विद्युत ऊर्जा को इलेक्ट्रिक तनाव के रूप में पराविद्युत संग्रहित करता है, इसी गुण को, इस गुण को हम क्या कहते हैं, धारिता कहते हैं। तो नीचे लिख लीजिएगा इस पॉइंट को कि कैपेसिटर के इसी धारण करने के गुण को लिखेगा, कैपेसिटर के, Capacitor के, यानी कि आप Capacitor कहूँ, संधारित्र कहूँ, आवेशक कहूँ, कोई दिक्कत नहीं। गाना गुरु गुनगुनाइए सर जी। अच्छा भैया बोरिंग हो रही क्या? Capacitor अभी मूड नहीं है, सर दर्द हो रहा है, मूड होगा तो गाना गा दिया जाएगा लल्ला, ठीक है। तो क्या करता मैं, Capacitor जो है कि इसी धारण करने के गुण को, Capacitor के इसी धारण करने के गुण को क्या बोलते हैं, धारिता कहते हैं, धारिता कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए यानी कि जो ये कार्यक्रम हुआ Capacitor के इसी धारण करने के गुण को क्या कहते हैं बेटा, धारिता कहते हैं। क्या कहते हैं? Capacitor के इसी गुण को हम क्या कहते हैं बेटा, धारिता कहते हैं। ठीक है भैया, चलो क्या हो गया भैया, Capacitor के इसी धारण करने के गुण को क्या कहते हैं हम, कपे, आ, करने के गुण को धारिता कहते हैं। ठीक है, बाकी धारिता को आपको पता ही है कि किससे डिनोट करते हैं, इसको भी हाईलाइट कर दो भाई। धारिता को किसको डिनोट करते हैं, सी से, जैसा कि आपको पता होगा पहले से ही। और कुछ बन सकता है क्या पेपर में, यहाँ से देख लिया जाए भाई आपसे। Capacitor किसी धारण करने के गुण को क्या कहते हैं, धारिता कहते हैं। ठीक है, तो बाकी मैंने बता दिया कि सबसे बड़ी इकाई क्या होती है, फैरेड होती है। बाकी आपकी इससे छोटी यूनिट आप, आप पिको फैरेड भी बोल सकते हैं, माइक्रो फैरेड भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो यहाँ तक स्क्रीन शॉट अगर ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो यहाँ तक हो गया। आगे लिखिएगा, आगे लिखिएगा कि Capacitor एनर्जी स्टोर करता है। लिखिएगा Capacitor, capacitor energy, capacitor energy, capacitor energy store करता है, Capacitor एनर्जी स्टोर करता है, एनर्जी स्टोर करता है। क्या करता है भैया, यानी कि आप कह सकते हो कि Capacitor क्या करता है, ऊर्जा स्टोर करता है। इसके अलावा और क्या करता है भैया, एनर्जी स्टोर करता है और डिस्चार्ज भी होता है। और, और क्या होता है भाई, डिस्चार्ज, डिस्चार्ज भी होता है। ये सब क्वेश्चन है, ये सब बेसिक क्वेश्चन है, अभी अब तो आगे बढ़े नहीं है कि आपको और क्या क्या कहानी बतानी बाकी है सब। ठीक है भैया, और लिखिएगा, ठीक है, Capacitor आगे लिखिएगा, Capacitor का प्रयोग, Capacitor का प्रयोग एसी को ब्लॉक, एसी को पास करने, लिखेगा एसी को, अभी मैं केवल ऐसे बता रहा हूं, एसी को पास करने, और डीसी को ब्लॉक, ब्लॉक मतलब बंद। तो Capacitor का प्रयोग एसी को क्या करता है बेटा, पास करने और डीसी को ब्लॉक करने के लिए होता है। ब्लॉक, ब्लॉक मतलब आप कह सकते हो डीसी के लिए ओपन पर्पज की तरह व्यवहार करता है। आगे बताएंगे, अभी अभी रुक जाओ, अभी जो लिखवा लिखते रहो। और डीसी को क्या करता है, ब्लॉक करने का काम करता है, करने का काम करता है, का काम करता है। अभी तो अभी आपको बस बेसिकली बताते जा रहा हूँ कि जो आपके जनरली तौर पे क्वेश्चन बन जाता है आमतौर पे, एसी को पास डीसी को ब्लॉक करता है, बिल्कुल सही बात है। Capacitor का प्रयोग एसी को पास करने और डीसी को ब्लॉक करने का काम करता है, ठीक है। बाकी Capacitor का प्रयोग अब कहाँ करते हैं, तो Capacitor का प्रयोग हम कर लेते हैं पावर फैक्टर को सुधारने के लिए। और पावर फैक्टर को सुधारने के लिए हम कैसे लगाएंगे, समानांतर में। जब भी पावर फैक्टर को सुधारने की बात करें तो उस चीज़ के आगे भी लिखा करो कि पावर फैक्टर को सुधारने में भी हम काम करते हैं, लेकिन हम उसको लगाएंगे कहाँ, समानांतर में। तो मैं छोटा हूँ छोटा हूँ छोटा सा एक पॉइंट करवा कर आपको हाईलाइट करवा देता हूँ कि संधारित्र और Capacitor के और भी काम क्या क्या है। जैसे तीन दो तीन काम है कि मतलब जब हम पल्सेटिंग डीसी या को जब हम जब हम पल्सेटिंग डीसी को जब प्राप्त करना चाहते हैं तो उस टाइम Capacitor को कैसे लगाएंगे। तो जब पल्सेटिंग डीसी लेना होगा तो हम Capacitor को समानांतर में ही लगाते हैं। तो ये दो तीन चार क्वेश्चन है जो कि आपसे पूछ सकता है। बाकी अगर फेज फेज उत्पन्न करना, जैसे एक फेज को दो फेज में बांटना है तो कैसे लगाते हैं, तो श्रेणी क्रम में लगाते हैं, है ना। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा मैं हाईलाइट कर देता हूँ आपको, है ना। ये भी इंपॉर्टेंट डाटा है, इसको भी आप लिख लीजिए, ठीक है। तो बाकी मैं कुछ पॉइंट अभी आ, हाँ लिखवा देता हूँ। एक काम करता हूँ, उसको हाईलाइट करके ही लिखा दूँ, दो तीन चार पॉइंट है, वहाँ से भी क्वेश्चन बन जाता है कभी कभी। तो भैया आ जाइए, उसको भी रफ करते हैं, इसको रफ करते हैं, उसको आप हेडिंग डालिएगा, आप हेडिंग इस पेज को छोड़ देती है ना, इस पेज को छोड़िए, इस पेज को छोड़कर अगला पेज पे लिखिएगा। और आप यहाँ लिखिएगा आवेशक, इसको क्या लिखिएगा, आवेशक, ताकि आपको याद हो जाए कि भैया एक नाम और है, क्या नाम है, आवेशक, आवेशक, ठीक है, आवेशक। अब आवेशक से कुछ पॉइंट और महत्वपूर्ण है, आप कह सकते हो एक तरह से कि जो चाहे वो करो, जो भाई, हालांकि सब पॉइंट के लिए है, आप चाहे तो एग्जाम पॉइंट डाल सकते हो या फिर इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख सकते हो, जो समझ में आए। भाई मैं तो कहता हूँ कि जितना भी मैं डाटा आपको देता हूँ सब एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो जैसे मैं कह दूँ कि पावर फैक्टर सुधारने के लिए लिखेगा, पावर फैक्टर को, पावर फैक्टर सुधारने के लिए, पावर फैक्टर सुधारने के लिए, अभी तो उसका नंबर बाकी है, सी क्यू बी वो सब अभी देखा जाएगा उसको। अभी लिखो पावर फैक्टर सुधारने के लिए, कैपेसिटर को, पावर फैक्टर को सुधारने के लिए कैपेसिटर कैपेसिटर समानांतर में समानांतर में लगाते हैं या लगाए जाते हैं, लगाए जाते हैं। और जब ये समानांतर में लगाए जाते हैं बेटा तो आपको याद रखना है कि उस समय हमारा जो कैपेसिटर का जो मात्रक होगा वो किसमें होगा, केबीआर में। लिख लीजिए, उस टाइम हमारा जो होगा क्या होगा, यानी कि उस समय जो मापक करेगा वो किसमें करेगा भैया, केबीआर में। लिख दीजिए यहाँ पर केबीएआर में, ठीक है, केबीएआर। नहीं पूरा हो जाएगा मैं इसको रब करके दूसरी जगह लिख देता हूँ, आ जाओ भैया, ठीक है, रुको यहाँ लिख देता हूँ बढ़िया तरीके से, के बी ए आर में, के बी ए आर लिख लीजिए, kilo volt ampere reactive power. जब पावर फैक्टर सुधारते हैं और उसको जब समानांतर में लगाते हैं तो उस टाइम कैपेसिटर की जो यूनिटी बन जाती है, जो मात्रक बनता है किसमें बनता है, के बी आर में। अगला पॉइंट लिखिएगा लल्ला, श्रेणी क्रम में जब आप लगाओगे तब क्या होगा। अगला पॉइंट लिखिएगा, जब आपको फेज अंतर करना हो, क्या करना हो, फेज अंतर उत्पन्न करने के लिए, लिखिएगा फेज अंतर, फेज अंतर, फेज अंतर उत्पन्न करने के लिए, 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 फेज अंतर उत्पन्न करने के लिए किसमें लगाएंगे, फेज उत्पन्न करने के लिए श्रेणी क्रम में। और जब श्रेणी क्रम में लगाएंगे तब हमारा मात्रक क्या आएगा, जो हम लोग पढ़ते हैं farad, micro, micro farad, pico farad, है ना। तो जब आपसे पूछा जाएगा कि फेज अंतर यानी फेज डिफरेंस, जैसे बोलते क्या, फेज डिफरेंस बोलते हैं, जी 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 बिल्कुल सही बात है, स्पार्किंग को कम करना मोटर में। हाँ वो तो जब जब इसका उपयोग आएगा तब बताएंगे, अभी उपयोग नहीं बता रहा हूँ। अभी मैं बता रहा हूँ ना कि जैसे जो हमारा आवश्यक होता है, जो संधारित्र हमारा होता है, जो कैपेसिटर होता है, इसको हम कैसे लगाते हैं। तो इसको हम लगाते हैं जब आप, आप कहते हैं ना कि पावर फैक्टर सुधारने के लिए हम लगाते हैं, कहाँ लगाओगे, समानांतर में। जब समानांतर में लगाओगे तो उसी लगले याद कर लो कि जब भी पहले में लगा तो के बी आर में होता है उसकी यूनिट। अब फेज अंतर की बात आ गया कि भैया किस में लगाओगे, श्रेणी क्रम में लगाओगे। और जब श्रेणी क्रम में लगाओ तो इस समय क्या हमारा यूनिट होता है, इस समय हमारा जो यूनिट होता है वो होता है आपका फैरेड और माइक्रो फैरेड, जो भी आपका बनता है फैरेड वाले परिभाषा क्या से बन जाएगी उस समय यूनिटी फैरेड में, या फिर आप कह सकते हो कि माइक्रो फैरेड या पिको फैरेड, जो भी कहना आप कह लो, है ना भैया, जो भी आपको कहना है आप कह लीजिए कि भाई किस में बनेगा, है ना, चाहे माइक्रो फैरेड बोल दो या फैरेड बोल दो, या फिर आप लिख है माइक्रो फैरेड भी बन सकता है आपका, माइक्रो फैरेड, अगर उससे छोटा हो तो पिको फैरेड, ठीक है, फैरेड, ठीक भैया। जब फेज अंतर होगा तब। और एक हमारा आता है बेटा, जब फिल्टर ये, फिल्टर या पल्सेटिंग डीसी उत्पन्न करना है, लिखिएगा फिल्टर या पल्सेटिंग डीसी में अगर आपको फिल्टर क्या करना है भाई, अगर आपको फिल्टर या फिर पल्सेटिंग डीसी उत्पन्न करना है, पल्सेटिंग पल्सेटिंग पल्सेटिंग, ठीक भैया, फिल्टर या पल्सेटिंग डीसी चाहिए अगर आपको, तो फिल्टर या पल्सेटिंग डीसी चाहिए, ठीक है, तो फिल्टर या पल्सेटिंग डीसी उत्पन्न करने के लिए समानांतर क्रम में, तो फिल्टर और पल्सेटिंग डीसी उत्पन्न करने के लिए या सुधारने के लिए मैं क्या लिखा हूँ इसको, मैं फिल्टर या पल्सेटिंग, फिल्टर या पल्सेटिंग डीसी में, अच्छा हाँ पल्सेटिंग, फिल्टर या पल्सेटिंग डीसी में हमारा जो लगेगा किसमें, उस समय हमारे Capacitor यानी आवेशक को किसमें लगाएंगे, समानांतर क्रम में। किसमें लगाएंगे भैया, समानांतर मतलब पैरेलल में, समानांतर मतलब पैरेलल जिसे बोलते हैं, है ना भैया। सीरीज मतलब श्रेणी मतलब सीरीज या श्रृंखला बोल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो इतना पॉइंट को नोट करिए कि आवश्यक में अगर आप जब फिल्टर या पल्सेटिंग डीसी में लगाओगे तो भैया समानांतर में लगेगा, जब फेज अंतर उत्पन्न करना होगा तो श्रेणी क्रम में लगेगा, पावर फैक्टर सुधारने यहाँ तो हमारा क्या लगेगा, समानांतर में लगेगा। बात समझ में आ गई? फेरर ठीक है जी, जी बिल्कुल सही बात है। गुड इवनिंग भैया, महेश अग्रवाल जी, स्वागत है आपका। आज आपसे बात भी हुई शायद शाम को, क्यों भैया आपसे ही बात हुई थी ना महेश जी? चलो तो यहाँ तक बात अगर आ गई तो हम लोग आगे बढ़े। किसी मित्र को समस्या बताओ भाई, किसी भाई को समस्या हो तो बताओ ये जरा। हाँ एक पॉइंट और नोट करिएगा, ठीक है। Capacitor का प्रयोग लिखेगा, लिखेगा यहाँ पे लिख लीजिए, मैं लिखवा देता हूँ एक पॉइंट और, है ना, जब चौथा पॉइंट लिखवा देता हूँ कि Capacitor का, आ, Capacitor का प्रयोग विभिन्न, लिखेगा Capacitor का प्रयोग, Capacitor का प्रयोग विभिन्न विभिन्न एसी इंडक्शन, वही जो ऊपर मैंने लिखवाया AC induction, AC induction, AC AC capacitor का प्रयोग एसी इंडक्शन मोटर में, एसी इंडक्शन मोटर में, मोटर में, इंडक्शन मोटर में, विभिन्न इंडक्शन मोटर में पावर फैक्टर सुधारने के लिए, पावर फैक्टर सुधारने के लिए, सुधारने के लिए, सुधारने के लिए Capacitor प्रयोग विभिन्न एसी इंडक्शन मोटर में पावर फैक्टर सुधारने के लिए यूज होगा, सुधारने के लिए यूज मतलब होगा। थोड़ा सा बता रहा हूँ आपको, एक पॉइंट और नोट करिएगा यहीं पर कि जो हमारा जो हमारा Capacitor बैंक आपने सुना भी होगा, मैं तो जुड़ा हूँ एक, हालांकि अगर उस टाइम में वो नहीं है, क्या नाम है उनका, अनिल पाल जी। बार बार मैसेज आता है जब आप टी जी टू बन जाओगे, एस एस ओ जब आप बन जाओगे तो एक मैसेज आता है कि सभी एक सौ बत्तीस के बी एक सौ बत्तीस के बी वाले अपना अपना पावर बैंक लगा लो, जिसे बोलते हैं क्या, पावर बैंक मतलब Capacitor बैंक। तो पावर बैंक या Capacitor बैंक की जब बात करता है वो करता क्या है, तो उसको हम कब लगाते हैं कि जब वोल्टेज बहुत ज़्यादा हो, यानी कि लोड बहुत ज़्यादा हो, वोल्टेज मतलब नहीं, मतलब लोड बहुत ज़्यादा हो, तो वहीं से एक रिलेटेड क्वेश्चन बनता है आपसे कि जो हमारा Capacitor बैंक होता है वह हम कैसे जोड़ेंगे। अगर आपसे आपके सामने आ जाए कि भाई जो Capacitor बैंक होता है उसको कैसे जोड़ते हैं, तो Capacitor बैंक को नोट कर लीजिएगा, हमेशा जब भी जोड़ते हैं तो समानांतर क्रम में जोड़ते हैं। लिखिएगा Capacitor बैंक का प्रयोग, लिखिएगा Capacitor बैंक, Capacitor जो बैंक होता है, Capacitor जो बैंक का प्रयोग, बैंक का प्रयोग विद्युत स्टेशनों, विद्युत स्टेशनों, विद्युत स्टेशनों, यानी कि जो हमारा जहाँ से आपको सप्लाई मिलती है, विद्युत स्टेशनों में समानांतर में प्रयोग होता है। विद्युत स्टेशनों में समानांतर में, समानांतर मतलब पैरेलल में, समानांतर में प्रयोग होता है, प्रयोग होता है। और जो क्या करता है भैया, पावर फैक्टर को सुधारने का काम करता है। लिखेगा जिससे पावर फैक्टर सुधार हो सके, जिससे पावर फैक्टर, पावर फैक्टर क्या हो सके भाई, सुधार हो सके, पावर फैक्टर सुधार हो सके। ठीक है भैया, यहाँ तक बात समझ में आ गई। तो कुछ पॉइंट और दे दें आपको, मजा आ रहा है कि नहीं भैया? हाँ, Capacitor में पैरेलल में जोड़ा जाएगा तैंतीस की बस में। बहुत बढ़िया सीधू जी, क्या बात है भाई, हमारे बच्चे बहुत समझदार हैं, है ना, सब मास्टर आदमी हैं भैया। समझ में आ रहा है ना? ऐसा नहीं ना कोई बंदा है जिसको समझ में पल्ले ना पड़ रहा हो और कह रहा है सर जी बस लिखवाए जा रहे हैं, लिखवाए जा रहे हैं, बता बता नहीं रहे। अभी तो मैं केवल बेसिक बता रहा हूँ, जो आपके तीन वाला नहीं आया समझ। तीन वाला कौन, तीन वाला बबलू जी, तीन वाला कौन सा बेटा, क्या समझ में नहीं आया बताइए श्रीमान जी, आपको क्या समझ में नहीं आया? हम्म बताइए। चलो एक पॉइंट आप नोट करिएगा, एक पॉइंट लिखवा देता हूँ आपको फटाफट जब तक सर नहीं आते हैं, है ना। एक होता है आवेश, ताकि आगे से हम कल की बात आगे करेंगे, बाकी कहाँ होता है। जैसे हमने कह दिया आपसे क्या कि आवेश, हमने क्या लिखा, आवेश। हमने आपसे बात किया, किसकी बात किया, आवेश। तो कैपेसिटर में जो आवेश होता है वह क्या होता है, वह हमारा Q समानुपाती V होता है, यानी वोल्टेज क्या होता है, समानुपाती होता है। यानी जो आवेश यानी जो चार्ज होता है, क्या कह सकते हो बेटा इसको इंग्लिश में, चार्ज। जो हमारा चार्ज होता है वह क्या होता है, वोल्टेज के, यानी कि जो हमारा Q है वह वोल्टेज क्या है, समानुपाती होता है। और जो जब हम इसको अनुपात में करेंगे, जब इसको हम अनुपात में करेंगे तो तो एक होता हमारा शब्द धारिता, यानी जिसे बोलते हैं कैपेसिटिव। तो जो धारिता होता है, जब हम Q समानुपाती जो V है, जब इसको हम अनुपात में करेंगे, यानी जब हम इसको अनुपात में लाते हैं, तो जैसे ही इसको अनुपात में करते हैं, यानी कि Q बटा V करेंगे, तो यह मान क्या जाता है, नियतांक हो जाता है। क्या हो जाता है भैया, नियतांक, यानी कि कांस्टेंट हो जाता है। और इसी नियतांक को ही हम क्या बोलते हैं बेटा, धारिता बोलते हैं। क्या बोलते हैं, धारिता बोलते हैं। यानी कि Q समानुपाते, हम कहते हैं ना कि Q बराबर B बराबर Q बटा B बराबर C, तो नियतांक, जब धारिता जो होती है, इसी नियतांक क्या बोलते हैं, धारिता बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, धारिता बोलते हैं। यानी कि अब हमारी परिभाषा क्या हो जाती है, Q बटा B बराबर C, या फिर हम इसको सीधा बस भाषा में लिखते क्या है कि सीधा भाषा में लिखते हैं C बराबर Q बटा B। क्या लिखते हैं, C बराबर Q बटा V लिखते हैं। तो भैया इसको भी हाईलाइट कर लीजिए, है ना, इसको भी हाईलाइट कर लीजिए, है ना, कि C बराबर क्या होता है, Q बटा V होता है। बाकी C क्या है आपको पता है कि ये क्या है, चार्ज है। चार्ज है तो किसमें है भैया, कुलाम में है। किसमें है, कुलाम में है, है ना। यानी कि हम इसको क्या बोलेंगे, आ, सी आ, ये क्या है आपका आवेश है, नहीं C बराबर Q बटा V, तो C हमारा क्या हो जाएगा, धारिता। तो C हमारा क्या हो जाएगा भाई आपका, संधारित होगा, ठीक है। ये क्या आएगा, संधारित, और ये मात्रक आपका क्या हो जाएगी, धारिता है। क्या भैया है, यहाँ पर लिखवा देता हूँ, यहाँ लिखना पड़ेगा आपको, C बराबर क्या है, Q बराबर क्या है और V बराबर क्या है। इसको लिख लीजिए आप फटाफट, है ना, इसको लिख लीजिए भाई, C क्या है, Q क्या है, V क्या है। तो C हमारा जो होता है वो क्या होता है, संधारित्र है, यानी कि आप कह सकते हो कि धारिता है। क्या है, धारिता है। और धारिता किसमें मापी जाती है, फैरड में। किसमें मापी जाती है भैया, फैरड में, ठीक भैया। और Q क्या है हमारा, आवेश है। तो आवेश है क्या भैया, आवेश है। किसमें मापोगे भैया, कुलाम में मापोगे, यानी चार्ज कुलाम में, कुलाम्ब में, ठीक है भैया। अभी हमारा क्या है, वोल्टेज है, इसको किसमें मापा जाएगा, किसमें मापा जाएगा भैया? वोल्ट में मापा जाएगा। किसमें मापा जाएगा? वोल्ट में मापा जाएगा। अच्छा अब देखो यहीं से हमारा एक निकलता क्या है परिभाषा, और एक हमारा परिभाषा और निकलता है। जब हम इसको तिर्यक गुणा करेंगे तो हम सीधा क्या लिख सकते हैं, Q बराबर C इंटू we. क्या लिख सकते हैं? Q बराबर C इंटू वी भी लिख सकते हैं। कोई दिक्कत है क्या भाई? अगर हमने कह दिया आपसे कि Q बराबर C इंटू वी, C बराबर Q बटा V होता है, है ना, तो आ जाइए एक परिभाषा यहीं पर कर देता हूँ आपको। तिर्यक गुणा करेंगे तो हम लिखेंगे क्या कि Q लिखिएगा, इसको यहीं लिखवा देता हूँ आपको, है ना, बाकी तो मैंने लिख ही दिया ऊपर क्या क्या है। तो Q बराबर क्या हो जाएगा भैया आपका C इंटू वी, एक इसको भी हो जाता है, ठीक है। ये बन गया आपका परिभाषा दो एक दो, एक और बनेगा, वो बनेगा अब V बराबर। तो V बराबर क्या हो जाता है, V बराबर होता है आपका Q बटा C होता है। क्या होता है भैया, V बराबर होता है आपका, V बराबर होता है Q बटा C, सही है ना? हाँ सब सही है, सब सही है, सब सही, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो इसको भी हाईलाइट कर लीजिए, आज इतनी चीज़ें आप लोग नोट कर लीजिए, ठीक है। Q बराबर C इंटू वी, है ना। अच्छा एक चीज़ और है, आपको मैंने आ, जब मैं एमसीक्यू कराता हूँ तो वहाँ पर एक पॉइंट लिखवाया था कि Q की तीन चार परिभाषा और कैसे क्या क्या, तो Q बराबर होता है आपका आ, एक तो ये होता है C इंटू वी होता है, बाकी ये तो समझ में आ गया ना कि चार्ज है, है ना, क्या है, सही है ना भाई, दिक्कत तो नहीं ना है। Q हो गया आपका आवेश यानी चार्ज हो गया, ठीक है, C हो गई कैपेसिटी, धारिता हो गई, ओके, ये चार्ज है, ये क्या भैया आपकी है, चार्ज है, सही है ना भाई, किसी को कोई दिक्कत समझ में नहीं आ रहा, कुलाम हो गया। अगली सालाद पर तीन पॉइंट। जी सर आज शाम को हमसे ही बात हुआ है। अच्छा अच्छा हाँ ठीक है ठीक भैया, हाँ चार्ज बराबर कैपेसिटी क्यू बराबर सी इंटू बी, हाँ ठीक है, क्यू बराबर सी इंटू बी, बी बराबर क्यू अपॉन सी, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, सही है, सही सही सही, एकदम सही जा रहा है, सब कुछ सही जा रहा है। तो आवेश बराबर जो होता है, जो चार्ज होता है वो क्या होता है, वोल्टेज के क्या होता है, समानुपाती होता है। जब हम इसको अनुपात में करते हैं, यानी कि अनुपात मतलब जब बटे में करते हैं क्यू बटा बी, तो जैसे हम क्यू बटा बी करते हैं तो ये हमारा मान क्या जाता है, कांस्टेंट, यानी कि उसके बराबर क्या होता है, कांस्टेंट। और ये कांस्टेंट को हम क्या बोलते हैं, धारिता बोलते हैं। इस कांस्टेंट को क्या बोलते हैं, धारिता बोलते हैं। तो हम सीधा क्या लिखते हैं, क्यू बराबर बी बराबर सी, लेकिन भाई ऐसे तो लिखेंगे नहीं, तो हम क्या सुधार करके हम लिख दिया भाई सी बराबर क्यू बटा वी हो गया, एक परिभाषा, ठीक है। इसके अलावा क्यू बराबर सी इंटू बी भी होता है, इसको भी याद करिए। फिर बी बराबर क्यू अपॉन सी होता है, बाकी हमने सी लिख दिया है, क्यू लिखा, कोई अंतर है नहीं कि भाई वोल्टेज है वोल्ट में मापा जाएगा, उधर उसकी यूनिट हो गई।
है ना। अगली स्लाइड पर तीन पॉइंट, ठीक है बता दूंगा, रुक जाओ थोड़ी सी रुक जाओ। तो बाकी आप जहां लिख रहे हैं तीन पॉइंट को और नोट कर लीजिएगा। अगर आप जहां भी नोट कर रहे होंगे इस साइड में एक पॉइंट करके एक ना लिख दीजिएगा इधर नोट, और उस नोट में जहां भी आप नोट कर रहे हैं ये चार परिभाषा होती है क्यू की, है ना। तो जैसे हमने लिखा क्यू बराबर आई इंटू टी, ये भी होता है, क्यू बराबर सी इंटू बी, एक होता है क्यू बराबर एन इंटू ई, ठीक है, क्यू बराबर क्या होता है एन इंटू ई, है ना, ताकि आपको फायदा होगा इससे, एन इंटू ई, ठीक है। और आप इसको और साफ बना दो, क्यू बराबर एन इंटू ई और क्यू बराबर होता है एम बटा जेड। इसको आप ना वहीं जहां भी आप नोट कर रहे होंगे जहां पर ये क्यू को परिभाषा लिख रहे हैं ना, सब इकट्ठा डाल दीजिए आप, ठीक है। बाकी क्यू आपको पता है कि क्या है, है ना, क्या भैया आपका आवेश है, है ना, और आवेश का मतलब क्या हो जाएगा आपका चार्ज, ठीक है, चार्ज है तो कूलाम में है। अब ये आई क्या धारा है, टी क्या समय है, सी अब क्यू बराबर सी इंटू बी क्या है, तो ये धारिता है, ये वोल्टेज है, और ये नंबर आप जितना इलेक्ट्रॉन की संख्या गुणे एक इलेक्ट्रॉनों की संख्या। फिर ये आपका क्या है, जो सेल बैटरी हम पढ़ते हैं ना, विद्युत रासायनिक तुल्यांक द्रव्यमान है, और हमारा ये क्या है, जेड रासायनिक तुल्यांक है। तो जहां पे आप लिख रहे हैं नोट बना लीजिएगा, उसी नोट पे इसको भी आप साइड में कर लीजिएगा, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा अगर आपको चारों परिभाषा इकट्ठा ही मिल जाएगी, ठीक है भैया। हाँ, अब आ जाइए अगली स्लाइड स्लाइड पॉइंट पे आपको चलते हैं। एक दो तीन, कहाँ पर दिक्कत आपको भाई इसमें है क्या कि कैपेसिटर या संधारित्र होता है या रैखिक लाइनर डिवाइस होता है, ओम का नियम लागू होगा जब रैखिक होगा तो इस पे हमारा एक फैरेड बराबर एक कूलाम प्रति वोल्ट होता है, है ना। बाकी मात्रक हमने लिखवा दिया, सबसे बड़ा मात्रक फैरेड होता है, कूलाम प्रति वोल्ट भी होता है। इसके अलावा आप कह सकते हैं कि पीको फैरेड में भी होता है, है ना, और पीको फैरेड में भी इकाई होती है, ऐसा नहीं है, चाहे तो आप लिख सकते हैं एक फैरेड होती है, लिख देता हूँ, और पीको फैरेड में, पीको फैरेड में भी होती है। पीको फैरेड कह लो, माइक्रो फैरेड कह लो, कोई दिक्कत नहीं है, सब कर लो, छोटी से लेकर बड़ी तक कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, हो गया भैया। चलो अभी तो ये मैं बेसिक बता रहा हूँ जी, अभी तो आपको आगे बताना है कि किस पे किस पर निर्भर करता है, किस पर निर्भर नहीं करेगा, फिर आवेश कैसे ग्रहण करेगा, और आदर्श कैपेसिटर क्या होता है, आइडियल कैपेसिटर से क्या क्वेश्चन पूछ सकता है। अभी बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई है, आप भी जानते हो इतना जल्दी खत्म होने वाला नहीं है, ठीक है भाई। मज़ा नहीं आ रहा है तो भैया संख्या नहीं बढ़ती है यार शाम को, ये बड़ा एक तो इतना मेहनत से मिलता है और आप लोग आते नहीं हो भाई। हम्म <laughs> चलो रोक दें, ये मेरा माथा बड़ा टनक रहा है, ये ये पूरा है ना, बोलने में जैसे लग रहा है कि मैं बोल नहीं पा रहा हूँ। एक बार रिपीट कर देता हूँ, यही तक रखते हैं ना, कल बाकी मैं बता दूंगा आपको कि आ, किस किस चीज़ पर निर्भर करता है और क्या क्या चीज़ें आपसे यहाँ से, हालांकि आपको खुद लगा होगा, जितने भी आप लोग सेशन से जुड़े होंगे आपको बहुत कुछ नया मिला होगा और बहुत कुछ चीज़ें आपको लगा भी होगा कि हाँ यार ऐसे पेपर में ही पूछता है सवाल। आइए एक बार रिपीट कर देते हैं ना, आज को यहीं रोक देते हैं। आइए, हमने बताया सबसे पहले कि भैया देखो Capacitor है और हमारा स्क्रीन पर ये था भाई Capacitor. Capacitor के बाद हमने शेयर किया था और हमने आज नाम बताया था आपको, हालांकि कई लोगों को नया नाम पता चला होगा। आ, सर मजा आ रहा है बिल्कुल कुलदीप जी। हमने बताया था भाई Capacitor क्या है, संधारित्र क्या है, धारिता क्या है और कंडीशनर क्या होता है, या फिर एक नाम और आपको मिला होगा आवेशक। सर आ गए हैं तो हम यहीं तक रखते हैं, है ना। हाँ तो बस आ, एक काम करते हैं, सर आ गए हैं, सेशन को हम रखते हैं यहीं तक। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, हाँ ना। बाकी एक बार आप क्लास को वन पॉइंट सेवन फाइव या वन पॉइंट फाइव जीरो करके पूरा रिपीट कर लीजिएगा, आपका हो जाएगा। ठीक भैया, धन्यवाद।